एक दिन में निफ्टी 418 पॉइंट और बैंक निफ्टी 1617 पॉइंट भाग गए। लेकिन क्यों? क्योंकि तीन दिसंबर में चार स्टेट इलेक्शन के रिजल्ट अनाउंस हुए और चार में से तीन में BJP की जीत हुई और ये बात stock market को बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। तो Congress का क्या?
खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया।
तो आज के video में चार बातें ऐसे करेंगे जिससे पता चलता है कि stable government होना stock market के लिए बहुत ही ज़रूरी है और चौथा वाला मेरा फेवरेट है। तो पहला पॉइंट है पॉलिसी चेंज। अगर कोई भी पार्टी पावर में हो, अगर वो BJP हो, Congress हो, तृणमूल Congress हो या आप हो या बीजेडी तक हो, अगर कोई भी पार्टी यहाँ पे पावर में रहती है तो उनका एक विजन होता है, उनका एक स्ट्रेटजी होता है, उनका एक एजेंडा होता है, उस हिसाब से वो आगे बढ़ते हैं। अगर कोई भी पार्टी किसी भी कारण से अगर चेंज हो जाती है तो वहाँ पे क्या होता है, वो स्ट्रेटजी, वो विज़न चेंज हो जाता है
बात तो सही है। <laughs>
और मार्केट को चेंज पसंद नहीं है। एग्जाम्पल के हिसाब से अगर वहाँ हम एमपी में देखें तो वहाँ पे शिवराज चौहान की सरकार ने एक स्कीम निकाली थी, लाडली बहना स्कीम। वो स्कीम तो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है वहाँ पर। अगर इस बार यहाँ पे Congress आ जाती तो शायद होता कि वो मेरी लाडली बहना स्कीम बंद हो जाती। तो ये एग्जाम्पल था। अगर दूसरा भी एग्जाम्पल दूँ यहाँ पे तो stock market का हिसाब से, तो stock market के हिसाब से short term capital gain, tax बढ़ा देना, या कोई भी ऐसा चेंज जो मार्केट को नेगेटिव लगे तो वहाँ पे एक प्रॉब्लम होता है। अगर एक stable सरकार होती यहाँ पे तो वहाँ पे चेंज नहीं होता कुछ। अगर चेंज नहीं होता, एक एजेंडा एक स्ट्रेटजी से अगर बढ़ते हैं तो वहाँ पे stable होता है एक stock market और अच्छे रिटर्न्स होने के संभावना बढ़ जाती है वहाँ पे। दूसरा पॉइंट है ग्लोबल रिलेशन। 2022 के डेटा के हिसाब से इंडिया का पूरा वर्ल्ड का 4.4 परसेंट एक्सपोर्ट करता है और उसका वैल्यू है 760 बिलियन डॉलर्स। अगर ग्लोबल रिलेशन थोड़ा भी ख़राब होता है, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में हमारा बहुत ही ज़्यादा लॉस हो सकता है। अगर इंपोर्ट और एक्सपोर्ट अच्छे से नहीं होता है तो हमारा जीडीपी घट जाएगा। अगर हमारा जीडीपी घट जाएगा तो इंडिया का ग्रोथ जो है वो भी घट जाएगा और जब इंडिया का ग्रोथ घट जाता है तो हमारा stock market भी रुक जाता है।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
अगर जीडीपी ग्रोथ अच्छे से हो रहा है तो यहाँ पे हमारा stock market भी उससे ज़्यादा हिसाब से बढ़ता है। अगर जीडीपी घट जाएगा तो stock market उससे ज़्यादा गिर जाएगा, क्योंकि वो stock market प्रीएम्प्ट कर लेता है ग्रोथ को। अगर ग्रोथ अच्छी है stock market अच्छा है, अगर ग्रोथ ख़राब है तो stock market ज़्यादा ख़राब हो जाएगा। सो, तीसरा पॉइंट है बिजनेस ग्रोथ। अगर यहाँ पे देखें तो ऐसे stock market को ऐसा गवर्नमेंट पसंद आता है जो बिजनेस को हेल्प करे। तो इसके लिए इस स्नैपशॉट को देखें तो यहाँ पे पहले हम देखेंगे फिस्कल डेफिसिट, तो यहाँ पे देखेंगे जितना कम होता है वो उतना ही अच्छा होता है। तो यहाँ पे एक डिक्रीजिंग ऑर्डर में है जो कि एक बहुत ही पॉजिटिव साइन है। अगर हम दूसरा पॉइंट देखें इन्फ्लेशन डेटा, तो अगर हम पूरे वर्ल्ड को कंपेयर करेंगे तो इंडिया बहुत ही ज़्यादा स्वीट स्पॉट में है और इसी इन्फ्लेशन के वजह से ही हमको आरबीआई को एक अवार्ड भी मिल चुका है और यहाँ पे तीसरा पॉइंट है यहाँ पे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो कि ऑल टाइम हाई पे चल रहा है, यहाँ पे 563 बिलियन यूएस डॉलर्स में चल रहा है। अगर हम फोर्थ पॉइंट देखें एग्रीकल्चर एंड एलाइड एक्टिविटीज़, यहाँ पे थोड़ा डिक्रीज हुआ है, लेकिन इंडस्ट्रियल ग्रोथ यहाँ पे भी थोड़ा डिक्लाइन हुआ है। और यहाँ पे सर्विस देखें तो सर्विस सेक्टर बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रो कर रहा है। और ओवरऑल देखें तो ओवरऑल ये सबको मिला के जीडीपी डेटा क्या बोल रहा है, जीडीपी की डेटा के हिसाब से हम बहुत ही अच्छा कर रहे हैं in comparison to the whole world. अगर हम पूरे दुनिया के देखें तो यहाँ पे हमारा 6.8 परसेंट लेके 7 परसेंट तक ग्रोथ हो रहा है इस साल में, जो कि अभी प्रोजेक्टेड है, जो कि एक बहुत ही अच्छा साइन है इंडिया के लिए। अगर जीडीपी ग्रो करता है तो हमारा इंडिया और स्टॉक मार्केट दोनों ग्रो करेंगे। और आज का चौथा पॉइंट और मेरा फेवरेट पॉइंट एफ जो कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है। अगर यहाँ पे कोई भी पार्टी हो, चाहे वो Congress हो, BJP हो, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। अगर पैसा नहीं है तो stock market को सबसे पहले चाहिए पैसा। अगर पैसा आ रहा है तो stock market ऊपर जाएगा ही जाएगा। अगर यहाँ पे देखें तो stock market में सबसे ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करते हैं F I I, foreign institutional investor. वो बाहर से पैसा ला के इंडिया में इन्वेस्ट करते हैं क्योंकि उनको लगता है कि इंडिया एक ग्रोथ स्टोरी है, इंडिया एक ऐसा कंट्री है जहाँ पे ग्रोथ होने के चांसेस ज़्यादा हैं और जिनके हिसाब से पैसा ज़्यादा बन सकता है। अगर यहाँ पे देखें तो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में पैसा लाते हैं, बिलियंस ऑफ डॉलर्स में इन्वेस्ट करते हैं। तो एफ आई आई यहाँ पे क्यों इन्वेस्ट करेंगे? चार चीज़ों के लिए। पहला, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होना चाहिए, दूसरा, करेंसी फ्लक्चुएशन ज़्यादा होना नहीं चाहिए, दूसरा, लो रिस्क एनवायरनमेंट होना चाहिए, और चौथा, यहाँ पे पॉलिसी चेंजेस ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर हम इस पूरे video को रैप अप करें तो ये चार मेन चीज़ें होती हैं। एक पहला पॉलिसी चेंजेस, दूसरा ग्लोबल रिलेशंस, तीसरा बिजनेस ग्रोथ, चौथा एफ आई एस। अगर ये चार चीज़ें होती हैं तो इंडिया एक बहुत ही अच्छा सूटेबल प्लेस होता है यहाँ पे लोगों को इन्वेस्ट करने के लिए, as well as foreign investors और डी I S जो कि डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर। अगर ये सब इन्वेस्ट करते हैं stock market में तो डेफिनेटली stock market बढ़ेगा। और अगर आपने वो पिछला video देखा नहीं है एफडी और stock market का, तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, प्लीज़ देख लीजिएगा। So that's it for today guys, I will see you in the next video.